कि मुझे माफ कर देना चिराग मुझे पता है जो कुछ में करने जा रहा हूं उसे तुमें बहुत तक्लीफ होगी बहुत दर्द होगा पर मेरे पास दूसरा चारा भी नहीं है कि मुझे माफ कर देशन राट हमकरो संब बुद है लिए कशन्तर ह samp उस्केशजा हैецर कि acronyft जॉब हूं कि उसके भलाहि के लिए करें अब थोड़ा जलिदी करो ना में शपिंग देर हो रही है मेरे चिराग को दर्द होगा कैसे चीखा आजुन ये पौधे की मेरा मलब चिराग की नहीं सुमित्रा की चीख है काहे वो फिल्चेर से घिर्टो ले गए चलो देखते हैं सुमित्रा जी तुम गपर आउनक में आ रहा हूं सुमित्रा जी सुमित्रा जी क्या हो आपके साथ कोई अंदर गुचा है था क्या यह वो अभी भी अंदर है रावी हाँ जल्दे श्याम्बूलेंस को बलाओ C.I.D. को बन करो अरे यहां तो कोई नहीं है अभी जल्दे घाब हो गया हो खुण पीचे का दर्वाजा कुले है लगता हूँ यहीच भाग है आई! रुक! आई! रुक जाप! भेगता हूं के जबचिके जाएगा अभुच से छोड़ूँगा नहीं तोजा मेर अने कोई भगरोई से पूम करके भागाएए रुक! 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 पंकज, मैने तुझी कितिनी पार संजाया है फिर भी तू इतनी गल्पिया क्यो करता है मैं क्या करूँ सर? मेरे पास आप जेसा अनुबाव थोड़ी है आप इतनी सालूसे C.I.D. मैं मैं आपकी बनावरी कैसे कर सकता हूँ? यह बात तो है वैसे पंकज, तू उतना बुद्धू नहीं है देख ले ना जैसे दया सर ने निखिल को सिखाया है वैसे ही मैं तुझे सब कुछ सिखा के एक चबार तस तस C.I.I.D. officer बना दूगा इस तरह से बाहर नहीं जा सकते समझाये? जही आप में पूटू भी नहीं लगा हुआ है अरे हाँ तो फिर A.C.P. sir बात किस से कर रहे है? हाँ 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 मैं जानता हूँ कि मैं तुम्हारे साथ ज्यादा वक्त नहीं गुजार सकता तुम तु जानते हो ना C.I.D की डूडी कैसी होती है समझा करो और फिर मैंने तुम्हें यह किस लिए लाया? यहां ब्यूरो में क्योंकि तुम घर पर अकेले महसुस कर रहे थे अब तुम्हारे साथ इतने सारे दोस्त हैं गर में बगर तुम उनके साथ खेलना ही नहीं चाहते क्यों? हाँ हाँ पता है मुझोर तुम से थोड़े बड़े हैं और तुम छोटे हो इसलिए चलो तुम्हारे लिए छोटे दोस्त भी लेकर आऊंगा तेन फिलहाल तुम्ही यह इसलिए लाए तकि तुम्ही यह और नहीं दोस्त मिलेंगे और सबसे बढ़ियान दोस्त कौन होंगे तुम्हारे मानों फ्रेडी और पंकाज हाँ हाँ देखो कैसा प्याद देंगे हाँ चलो अब चलो अब हसो भी हाँ हाँ मैं इस पौदे के साथ बात कर रहा था इस पौदे न बिलकुल बच्चे जैसे होते हैं मेरे घर में बहुत सारे पौदे हैं बहुत सारे बताने हैं पुड़ा सा बुर्जा गया पताने क्यों वैसे तो इनके भी मूर्ज होते हैं हमारे जैसे सर हाँ पौदे हमारी बाते सुन सकते हैं बाते सुन सकते हैं अरे समझ भी सकते हैं और तो और इन्हें तुम जितना प्यार दोगे न और इन्हें कभी-कभी संगीत भी सुनाओगे न तो यह हमें दुगना प्यार देते हैं और दुगना बढ़ने लगते हैं, खुश हो जाते हैं सर, आज से मैं घर जाकर अपने पौधों से बात करूँगा उनके सामने टांस करके भी दिखाऊंगा अरे बापरे, कई पौधे डर नहीं जाएं, फ्रेडी किसे भी पौधिमार? खून हुआ कापर काफी गहरा घावे सर पे, किसी भारी चीज से वार किया गया है जिससे मौत हो गई इसकी और कोई घावे शरीर पे? नहीं सर, सर के अलाव और कहीं भी कोई भी घाव का निशान है उनके निशान यहां तक मतलब विचारी घसीते घसीते यहां तक कही और यहां पे दम दोड़ दिया ना सर, वार पॉड़ोसियों का भी यही कहना है कि उन्हें ने सुमित्रा के चीखने की आवास सुनी थी और मदद के लिए अमुलेंस भी बुलाई अगर अफसर सर तब तक काफी देर हो चुकी थी खुन के निशान यहां से शुरू हो रहे हैं, इसका मतलब सुमित्रा यहां वीलचेर पे बैटी होगी और खुनी ने इस तरफ से वार किया सुमित्रा नीचे गिरी और वो हतियार लेके तीचे के दरवाजे से गाया अशर लेकिन सुमित्रा को यहां से वहां तक जाने में ज्यादा वक्त नहीं लगा होगा और इतने ही वक्त में खुनी उतनी दूर कैसे पहुचिया क्योंकि अर्जुन ने खुनी को गेट के बाहर पकड़ाता तो शायद हुआ कुछ ऐसा होगा सचिन कि जब खुनी ने सुमित्रा पे वार किया तो वो नीचे गल के बेहोश हो गई और खुनी हथियार लेकर पीछे के दरवाजे से भाग गया और जब सुमित्रा को होश आया तो विचारी यहाँ से रेंगते रेंगते दरवाजे के बाहर गई यहाँ भी पड़ोसियों से मदद मांगी तब तक यह खुनी वहाँ पहुंच गया, जर्वाजे के बाहर. सर, सुमित्रा जी के परिवार में उनके भाईया भावी के अलाव और कोई नहीं है. तो मैंने उनके भाईया सुनील जी को इंफॉर्म कर दिया है, वो बस थोड़ी देर में पहुंचते होंगे. ठीक, सुमित्रा के घर में कोई काम करने वाला नौकर बगरा तो नहीं था? सर, परोशी उन्हे बताया कि घर की साफ सफाई के लिए एक औरत आती थी, पर शाम के वप्त. अच्छा, शारा परोशन सन्मित. तु जानता है नहीं मुझे? मैं कौन हूँ, केस कर दूँगा तेरे उपर? अरे, केस मुझे पर करेगा? तुछ को रोना चीए केसओ. अरे, कुणी किसे काथ? अरे, रुप जा याद. तुझे बहला, कुणी तू रहा है? तुम कुणी को पर तूँआए? क्योंक्याद? संचहें दो दो को अच्छाएं अच्छाएं आप लोग आगए इन दोनों ने मेरे नाक में टंकर रहा है सर गृफताल कीजे इसे, इसने खुन किया है सर मैं तो अच्छा भला जॉगिंग कर रहा था ये नजाने कहां सर मेरे पीछे भाग किया और फकड़ लिया जूट बोल रहा है सर जोगिंग ने कर रहा था मुझे देखके भागा ही सर अब कोई कोईता लेकर मेरे पीछे दोड़ेगा तो मैं अपनी जान बचानी के लिए भागूँगा ना सर ये कोईता क्या गर रहा था तुमारे आतने वो मैं अपनी वाइफ के साथ पोथों की टैनिया कात रहा था तो सुमित्रा की चीखनी की आवास रही तो हर बढ़ा उट में कोईता मेरे हाथ में रह गया और में बचाने के लिए पागा सर उसे ताला चीली इसकी नए सर कोई हथियार नहीं है सर मैं इस शरीफ आजमी हूं मैं खुनी नहीं हूं सर लेकिन शरी आजमीयों के कपडों पे खून नहीं लगा उता है ज़रूस के हूं कहां से आया है सर सर जब मैं भाग रह था और ये मेरे पीछे भाग रह था यह मेरे उपर जपता था, ज़रूर सर इसका नाखून मेरी पीट वे चुप गया होगा और वही खून लगा है सरी जब तक यह जांच पूरी नहीं हो जाती तुम्हें हमारे साथ रहना पड़ेगा बेड़ी, सचिन, जिस रास्ते से यह संजे भागा है तो पूरा रास्ता अची तरीके से चेक करो देखो, यह हत्यार कहीं वहीं तो नहीं चिपाया इसमें बेड़ी, जब यह अर्जुन संजे का पीछा कर रहा था, तो उसने उसे यहीं कहीं आजपास देखा था क्योंकि अर्जुन ने जब उसे पकड़ा था, तो उसके हाथ में हत्यार नहीं था वो सकता है, एक काम करो, तुम सड़क के उस पार देखो, मैं इस तरह देखता हूँ ठीके विड़ी, मारी तबे तु ठीके ना मैं ठीकू, थोड़े पेल डगमगा गए, वो क्या है? वाइफ को इंप्रेस करने के लिए आज मैंनों नास्ता नहीं किया है मतलब डाइटिंग करे रहे हैं हम वैसे डाइटिंग में क्या खा रहा है? खादी रहोँ पी रहा हो अगरम पानी पी रहा हूँ पापी पेट को अंदर करना है गरम पानी प gagner से ये पापी पेट अंदर ने होगा बलकि तब ये तो और ख़ब हो जाएगे, समझे? ये लो गाड़ी की चाबई और गाडी में सेफ पड़े हो खाला वगर सब मेरी दाइटिंग का क्या तुमसे ये किसने गा कि डाइटिंग इस तरिके से की जाती डाइटिंग में आलूम है तुम हमें नही ना डाइटिंग का मतलब होता है कि सरीर कोजो नूंटृरिशंस की दरूवत है इसके उपर तो खून लगा हुआ है वार कुछ नहीं आ रही है थिया रियाश इसके सर पे वार किया गया है वो मार गया ऐसे सर, हतियार पे लगे खून का सुमित्रा के खून से कोई समन्द हो नहीं है बोल सकता है फेड़ी सर, सुमित्राजी के खखायाब आपि आ है आट शोत सुमित्रा को कि वो लड़का उचके लिए ठीक नहीं है लेकिन प्यार में पढ़ने के बाढ इनसान काmillे तेमाग कहाँ करता है सुमित्रा जी करन से प्यार करती है जी हाँ बहुत भूली थी मेरी सुमि और करन ने अपने जूटे प्यार के जाल में मेरी बेहन को फसा दिया था असल में वो इसकी दॉलत के पीछे था सुनिल प्ली इस तरह किसी भी इर्जाम मत लगा ये भी तो बहुत सकता है कि करन सेच में सुमित्रा जी से प्यार करता हूँ मैं अपनी बहन को अच्छी तरह से जानता था बच्मन से पले बढ़ते एक साथ आप आप भी बताइए, सर दो महिनों के प्यार में क्या कभी ऐसा हो सकता है कि बात शादी तक पहुच जाए तो आपको लगता है कि करन की नजर सुमित्रा जी की दौलत पे थी पिल्कुल सर बहुत समझाने की कोशिश की थी मैंने इसे लेकिन उससे मेरी एक नहीं सुनी तो उट्टा वह मुझ परगते लगी और अगर करन सुमित्रा जी से शादी करने वाला था तो प्रॉब्लम क्या थी दौलत तो वैसे ही उसके हो जाती तो वो क्यों क्यों करेगा क्योंकि कल रात को सुमित्रा ने मुझे फोन करके कहा था कि कि शादी कैंसल हो गई क्या शादी कैंसल हो गई जी हाँ सर, क्यों कोई छगड़ा वगड़ा था इन दोनों के दिश में जी नहीं सर, मैंने उसे पूछा नहीं, मैं ऐसी महीं खुछता कि कम से कम मेरी बेहन की जिन्दगी उस नाला एक आदमी से तो बची, आप ज़रा इस करन कर नंबर तेजिए आप दरा इस करन कर नंबर कि जोर मुझे में मस करो, क्या वा सर, वो गेट के आगे सचिन और फ्रेडी को एक आदमी के लाश में लिये, और उसके हाथ में हतियार भी है, इस आदमी को पैचानते हैं आपने? नहीं सर, इसे पहले कभी नहीं देखा, कमान है, अगर इसने सुमित्रा का खून किया है तो फिर इसका खून किछने किया, है कौन यह आदमी? पूराना पापिया लेकिन इस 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 आदमी की उगलियों के निशान अपने क्रिमिन डाटाबेश में मिले क्या नहीं सचे मुझे नहीं लगता है कोई पुराना पापी है हाँ लेकिन निस mentre दात पर हमें तीन लोगों के अंग्लियों के निशन में दो ए बनने वालों के और एक किसी अंजान यह निशन ही उस खुनी का है जिस ने इन दोनों का खुन किया है और यह आत्मी शैद घर अगरन है घरण जशे घरण सुमित्रा के भाई सुनिल का कहना है कि सुमित्रा का खोन आपने किया है क्या कहना है आपको सर ये सुनिल तुम उसे शुरू से चड़ता हा रहा है सर इसे मेरे और सुमित्रा की प्यार की गहराई का ज़रा भी अंदाजा नहीं सर प्यार की गहराई नहीं साजिश की गहराई बॉल मेरी भोली बाली मासुम रहन को भसाना चाहता था ताकि उसकी दौलत उसकी प्रॉपरटी पर कबदा जमा सके मुझे प्रॉपरटी चाहिए सर, मैं अपने मूँ से अपनी बढाई भी करना चाहता सर, मेरी खुद की कपनी का टर्णोवर सालाना पच्चिस करोन है दोसो लोगों की रोजी रोटी मेरे अंडर चलती ही सर सर, मैं पैसे के लिए मैं पैसे के लिए सुमित्रा से प्यार करूंगा सर तो फिर सुमित्रा ने तुम से शादी क्यों तोड़ी पर शादी सुमित्रा में नहीं, मैंने तोड़ी थी, सर, क्या, तुम ने तोड़ी, लेकिन तुम तो कह रहे थे के, तुम सुमित्रा से बहुत प्यार करते थे, सर, प्यार करता था, नहीं, करता हूँ, और आखरी सांज तक करता रहूंगा, सर, तो फिर, शादी तोड़ने की सर सुबित्रा बहुत सीधी थी और कान की कच्ची भी सर और यह सर दिन रात उसके दिमाग में मेरे खिलाफ जायर कोलता रहता था और इसलिए कभी वह मुझसे बहुत प्यार दिखाती और कभी-कभी एकभी एकदम से उख़ड जाती थी तंग आ गया था मैं उसकी इस रविय वह उसका सगा भाई हूँ, बहुत प्यार करता था उससे, मैं पता है कितना प्यार करते थे जब भी सुमित्हा को साहरी की ज़रो दोती थी, मैं उसके पास होता था सर, और यह लोग यह लोग महिनों महिनों उसे फोन नहीं करते थे और जब भी उसे फोन करते थे, मेरे खिलाफ बुरा भला कहने के लिए. सद मुझे तो लगता है, पैसे की चिंता इन लोगों की थी, कि कहीं सुमित्रा की प्रॉपटी इनके हाँ से ना निकल जाये सर. अबे क्यू प्रॉपटी की चिंता होने लगी सर? जो कुछ सुमित्रा का था, वो हमारा ही तो है. तुम, तुम बाहर वाले हो, जिसने हमारे घर में आकर आग लगा दी. देखने सर, बहन को उमरे हुए भी 24 गंटे नहीं है सर. और उसकी प्रॉपटी को अभी से अपना मान बैठा है. एक मिनट, एक मिनट. प्लीज आप लुक्षान तुजेए. करन, जब सुमित्रा का खोन हुआ सुबह 10 बजे, तुम कहा पे थे हैं? मैं, मैं सर, ओपेस में ता, सर. सर, पूरा स्टाफ वा अठक, आप किसी से भी पूछ सकते हैं, सर. किसी पे शक है तुम्हें? कौन कर सकता सुमित्रा का खोन? आप तो खूबी सही पूछ रहें कि उससे किस पे शक है? मिस्टर सुनील, एक मिनट के लिए चोप रहेंगे आप. करन, किसी पे शक है तुम्हें? सर, अर्जुन हो सकता है, सर. अर्जुन वो सुमित्रा का पड़ोसी ही? हाँ सर, भई सर. सर, उसने सुमित्रा की नाग में टम कर रखा था, सर. चैन से जीना मुश्कल कर रखा था. सर, आज सुमित्रा को फोन किया, तो उस वत वो अर्जुन से ही जगड़ रहती है, सर. लेकिन किस बात पे जगड़ा हुआ है? सर, वो तो मुझे समझ बनी आया है, सर. केतने मजे फोन किया था? सर, यही कोई आट बजे, सर. लेकिन सर, मुझे क्या पथा था, सर. सुमित्रा और मेरा यह, आखरी फोन खौद हो गए. आट बजे समित्रा और अर्जुन का चगड़ा हुआ, और दस बजे खौन, इस से पुछताच करने पड़ेगी. इसलिए लोग कानून की मदद करने से कत्राते हैं, हम यह समित्रा की मदद करने आयें, और आप से इड़ीदे हम ही पर शक कर रहें? आप ऐसा क्यों सोच रहें कि हम आप पर शक कर रहें? हमें करन नहीं जो बताया है, वही उसी की पूछताच करने आये हमें, करन नहीं बताया कि आप लोगों का सुमित्रा के साथ कोई जगड़ा हुआ था, मेरा मतलब है बैस हुई ती आज सुभी ज़े बिल्कुल हुई थ इसका मतलब ये तो नहीं नहीं कि हम नहीं ये खुन किया है असे ये बताइए कि ये जगड़ा किस बात को लेके वहा था सर दरसल हम पेड़ पौधों को पानी देते हैं तो थोड़ा सा पानी उनकी घर की दिशामे में आ जाता था और उनकी जमीन गिली हो जाती था इसी ब सर हमें सुमित्रा जी की जीक की आवा सुनाई दी तो हमने देखा वह यहां घायलवस्ता में पड़ी थी जब मैं यहां भाग कर आये तो उन्होंने यहां अंदर की तरफ इशारा किया यहां कर देखा तो यहां कोई भी नहीं था फिर मैं दूसरे कमरे में गया तो वहां प पीछे का दर्वासा है नहीं सर उधर नहीं इस तरफ चलो ठीक है थांक्यू वेरे मच आप लोग जा सकते हैं अगर दरूरत वड़े तो आपको हम फिर से बुला लेंगें जी सर थांक्यू सुमितरा ने इस तरफ इशारा किया इस तरफ उस तरफ नहीं जहां पर गर का पीछे का दर्वासा है इस तरफ क्योंगें जायद सुमितरा जी कुछ और कहने के कोशश कर रहे थी मुझे भी यही रखता इश्वया, सुमित रहा कुछ कहने की कुछ बताने की कोशिश कर रहे थी, यह क्या है, इसके तो हिंजेज लगे हुए हैं, यह तो खोकला है, बॉक्स जैसा है, तो उठाओ इसे देखते हैं, है क्या इसके अंदर, हो नुदुदुदुदुदुदु हाथी के दाथ, वो भी इतने सारे हैं, सर कहीं सुमित्रा जी को मारने के लिए जो हतियार इस्तमाल किया गया है, वो हाथी दाथ भी खुनी ने, यहीं से तो नहीं निकाला है, सचीन, यहीं से ही निकाला होगा, मगर सुमित्रा के घर में इतने सारे हाथी के दाथ, कैसे हैं और क्यों, कहीं सुमित्रा हाती के दातों के तसकरी में तो नहीं लगी हुई थी सर, ये हाती दात आपको सुमी दीदी के घर में ले? जे आप कहां पढ़े थे? कहां पढ़े थे ये जरूरी नहीं, जरूरी ये है कि वहां कर क्या रहे थे आप लोग तो पड़े लिखे आदमी है आपको मालूम होना चाहिए कि हाती दात बेचना और खरीदना दोनों गायर कानोनी है सर, मैं सुमित्रा को बहुत अच्छी तरह जाता वो पशू पक्षियों से, जीव जिन्तूं से बहुत प्यार करती थी वो इस तरह के जुर्म में शामी होई नहीं सकती सर हाँ सर, ये हाती दात उनके नहीं हो सकते जरूर इसे करन नहीं रखा होगा, उन्हें फसाने के लिए हाँ हाँ, तुमारे हिसाब से तो हर मुशियवत की चड़ मैं ही हूँ एक मिनट, एक मिनट, आप लोग फिर से शुरू मत हो जाहिए, प्रेड़ी, टेचु को फोन लगाओ, पता लगाओ कौन है हाथी दात का सौधा कर सर, सुमित्रा के फोन रिकोर्ट आ गया, सर, मरने से पहले सुमित्रा को दो फोन कॉल आय थे, एक सुब़े आठ बजे और दूसरा नौ बजे, आठ बजे करन ने फोन किया थ, और नौ बजे मंजू ने, मंजू, यह मंजू कौन है, बता नहीं सर, सुमित्रा देदी के इस तो कोई दोस नहीं थी मरने से पहले आखरी फोन इस मन्जू का आया ज़रा मन्जू की डीटेश निकालो और मिलो जाके इस से सॉरी मैंने आप लोगें को पहचाना दी हम CID से CID यहां मेरे ओफिस में जी हां CID आपके ओफिस में आप सुमित्रा जी को जानती होंगी न हां वो मेरी क्लाइंट है मैं एक बिजनिस मेनेजर हूँ यानि कि उनकी धन दौलत पुन जी कहां इंवेस्ट करनी है यह आप उन्हें बताती है हां यह मेरे काम का एक हिस्सा है सुमित्रा जी बहुत नेक औरत है लेकिन वो CID के चकर में कैसे फजगी CID के चकर में फची नहीं बलकि उनका खून हो गया क्या उनका खून हो गया जहां उनका खून हो गया किसने किया हम लोग यही पता लगाने कलिए आपके पास आए सुमित्रा तो बहुत नेक इнसान थी उसके पिछे से कोई दुश्मनी भी नहीं थी और वो तो घर से बाहर भी नहीं निकलती थी जी हां, किसी ने घर में घुस के खुण कर दिया अंक वैसे आज सुबर आपकी फोन पर बात हुई थी नहीं से हां, क्या बात हुई थी, हम जान सकते हैं कॉन्फिदेंशल है, दरअसल मैं अपने हर क्लाइन के साथ कॉन्टेक्ट साइन करती हूँ, जिसमें उनकी सारी बाते गुप्त रखी जाती है देखी मैम, सुमित्रा जी तो अब इस दुनिया में नहीं अगर आप हमेसा योग देंगी तो हम उनके खूनी तक आसानी से पहुँच सकेंगे, प्लीज दरअसल वो अपनी वसियत बदलना चाहती थी क्या? अपनी वसियत बदलोना चाहती थी? हाँ, आज सुबह जब उनका फोन आया था तब वो बहुत गुसे में बात कर रही थी वो चाहती थी कि उनकी नई वसियत बने और उनकी सारी प्रॉपर्टी चैरिटी के नाम कर दीजाए चैरिटी के नाम? सर, हो सकता है कि सुबह ऐसा कुछ हुआ और जिससे वो बहुत गुसे में आ गए और उन्होंने अपनी वसियत को बतलने का फैसला लिया पर इससे पहले कि वो ऐसा कुछ कर पाती उनका खून हो गया अच्छा उनकी पुरानी वसियत देख सकते हैं? शो सर, वन मिनिट ये लीजिए तो सुमित्रा जी ने अपनी पुरानी वसियत अरजुन, सुनील और करन के नाम की थी सर, सुनील सुमित्रा जी के भाई है करन उनके बॉइफरेंड है पर अरजुन, अरजुन तो सुमित्रा जी का पड़ोसी है और कोई अपने पड़ोसी का नाम अपनी वसीयत में क्यों डालेगा? अब तो ये उन्टा पड़ोसी आर्जुनी बताएगा अड़े चुप क्या? बता चल के है? ठीक बोस, हमेरे सेर्ट छोड़ देना चाहिए पोलिस और CID वाले जगा जगा हमें डोट रहे अपना को यार उससे कितनी बार कहा है तीन बार सीटी बजा कर आया कर ती कोली चल जाती ना सीधा ओपर जाता आप करना बस, दिल में देड़ जड़ के लड़ो फोट रहे थे इसलिए सीटी बजाना बुल गया यहां आप सब के पसीने चोट रहे हैं तेरे दिल में डेड़ देड़ के लड़ो फोट रहे हैं किस बात के? अर्याज बास का जणनम दिन है इसलिए बास का बढ़ दिन? मेरा जणनम दिन? हाँ किसी न आपके लगाने बदाने बुलाए है अर्याज बास का बढ़ देओ मेरा जणनम दिन नहीं है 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 तो कौन है ये लोग? C.I.D. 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 और तुमारा जनम दिन आज है. मैंने कहा ना, आज मेरा जनम दिन नहीं है. तुमारा जनम दिन आज ही है. क्योंकि अपनी जिंदगी के शुरुवात, तुम अब नए सीरे से करोगे. और जिसके शुरुवात होती है, जेल की चार दिवारी से, समझे? चलो, सब लोग अपने अपनी गन इसमें डालो. तालो! जल्दीर! जल्दीर! तुम भी डालो! डालो डालो अपनी गन! डालो! एः! तुम भी अपनी गन डालो! लेकिन मेरी गन अभी भी मेरे पास है. और तुम ऐसे कोई भी जिन्दा बच कर नहीं जा पाए! क्या बात है? तुमारे जनम दिन का तौफा तुम मैं देता हो तुझा! इतना यादगार जनम दिन, तुम मेरे घरवालोंने भी आज़ तक नहीं मनाया! यह तो कुछ भी नहीं, यह तो सिर्फ एक शुरुआत है, जेल में और खातिरदारी होगी तेरी, बहुत शौक है न तुझे, हाथी के दाथ के तसकरी करने का? यह काम तो कब का छोड़ चुका हूं सर मैं, चकि मैं तो यह शेहर ही छोड़ने वाला था तुझे काम छोड़ चुका है, चालेज हाथी दाथ बेचे जाने वाले थे, यह तुझे पता नहीं था? यह एक अवरत तो फोनाय था सर, वहाथी दाथ बेचना चाहती थी, मुझे लगा पुलिस मुझे पसाने के लिए जाल बेचा रही है, यह मैंने मना कर दिया सर अवरत कौन थी? पता नहीं सर, नमबर तो होगा उसका, देखता है, देखा, भेचु को सब पता है, किस मुझे रिम से कैसे अपने मतलब की जानकारी निकलवानी है, मालू है, मालू है, नमबर बोल उसका, 1910-9754, अरे सर, यह तो सुमित्रा का नमबर है, तो इसका मतलब स ना कोई सुरा, ना कोई कवान, कुछ तो है, कुछ तो है, इस घर में, यह कोई तो है, जिसने यह खून होते हुए देखा है, करंड सुनील अरजुन संजे, कोई तो चीज है इस घर में, जो हमें दिखाएं नहीं पड़ रही है, क्या, समझ में नहीं आरा, यह हो सकती है, चीज, यह लो, पहली दिखाएं कैसे नहीं पड़ा मुझे है, है, इस घर में ही गवा है, जिसने खून होते वोई देखा है, मिल गया गवा, आप तो कह रहे थे कि गवा यही पे इस घर में, बिलकुल सचे, बिलकुल सही कह रहा हूँ है, कहां है सर, मुझे तो कोई दिख नहीं रहा है, हाँ, इखाता हूँ मैं गवा तुम लोगों को, यह है हमारा गवा, यह चोटा सा प्यारा सा पौधा, यह हमारा गवा और यही हमें मदद करेगा हमारी किसको सुल्जाने में, सर, यह पौधा? हाँ, सर, यह पौधा, यादे तुम्हें मैंने पहले कभी कहा ता जब हम बेड़ पौधों पर चर्चा कर रहे थे, कि पालतू जानवरों की तरफ बेड़ पौधे भी अपने मालिक के साथ रिष्टा बनाते हैं, लगा हो जाता है उन्हें अपने मालिक के साथ, हाँ, सर, पर आप यह भी गह रहे थें कि बेड़ पौधे अपने मालिक के विचार पढ़ लेते हैं, ESP, extra sensory perception, extra sensory perception कहते हैं उसे और इस पौधे का extra sensory perception हमें बताएगा कुणी के बारे में ले जाएगा हमें सुमित्रा के कुणी तकुणी तकुणी अर्जून सुनिल से नजय करण, चार भू लेकर आओ, सुमित्रा का भाई हूँ, आप मुझ पे भी शक कर रहे हैं, हम अपना शक दूर कर रहे हैं, देखिए, यहाँ पर एक light detector टेस्ट हो जाएगी, उसे पता चल जाएगा कि किसने किया है सुमित्रा का खून, light detector टेस्ट, कैसा टेस्ट, और किसका करवाएंगे, देखिए, हमारे पास एक गवा है, और वो गवा हमें बता देगा, कि खूनी, तुम में से कौन है, चलो अच्छा है, अगर वाकही कोई गवा है, किसी ने खून होते देखा है, फिर तो मैं बेगुना सामी दो जाएगा, हाँ, अब फिर आप लोग मुझे यहाँ बार-बार बलाएंगे नहीं हो, और काम को नुकसान नहीं होगा, बलाए गवा को, कहां है वो गवा, गवा देखना चाहेंगे, वो रहा गवा, वो है गवा, वो, वो पोधा, इसने खून हो तुम ही देखा है, हाँ ये पोधा, इ इसी पकवास है, आपको पता है, मैं कितनी इंपोर्टेंट मीटिंग छोड़कर आ रहा हूँ, फोरन डेलिगेट्स वहां मेरा इंजजार कर रहे हैं, और आप CID वाले हैं मजाग कर रहे हैं, ये कोई मजाग नहीं है, समझें, अब पताता हूँ आपको, देख विदेश य अगर हम पेड़ पौधों को प्यार करें, उन्हें पानी देकर सीचे, तो वो हमारी भावनां को महसुस कर सकते हैं, बिल्कुल फ्रेडी, और ऐसा करने से पेड़ पौधे अपने मालिक से स्नेह बढ़ाते हैं, प्यार करने लगते हैं, ये असंभव है, ये ज़रूर आप कोई चाल है, अगर आप लोगों से ये केस सुलज नहीं सकता है, तो कम सकम हमें तो मत फसाइए, CID कभी किसी को फसाती नहीं है, समझे, कि ये वे कर्मों की सजा दिलवाती है, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं सर, मैं आपकी बाद से सहमत हूँ, बैने हमेशा से महसूस किया ह कि हम पोदों से ना सिरुक बात कर सकते हैं, बलकि हम उने सुन भी सकते हैं, और वो भी हमसे बात कर सकते हैं, सुन अच्छी बात है, तो फिर शुरू ही करते हैं, है न, एक-एकर के लिए जाएंगा. करण जी, पहले आप चलिए, चलिए. चलिए, चलिए, यहाँ पर, सारूम के साब, ठीके फ्रेड़ी, ले जो आपको सुनिर जी, अब आपके बारी है, ठीक है, ले जा प्रेड़ी, ठीक है, अरजुन जी, ठीके फ्रेड़ी, बेजो, चलिए, चलिए, सारूम के साब, ठीक है, ओके, ठीक है फ्रेड़ी, ले जा प्रेड़ी, ठीक है, ठीक है, प्रेड़ी, ले जा प्रेड़ी, चलिए, बाउस इन लोगों में से किसी एक को देखकर बादे में केमिकल रियक्शन्स हुएं, जैसे साबित होता है कि सुमित्र का खुनी, इन चारों में से कोई एक है, अम इन चारों की फुटेज को फास्ट फॉरवर्ड करके देखता हूं, पुर्णी को देखते ही पौदा अपना मूँ फेर लेगा, यह देखो, सेर यह तो कमारा हुट है, पौदे ने वाकई अपना मूँ पहर लिया, सब्सक्राइब, स्लो कर और फिर से स्लो मोशन में दिखा, देखो, सवनुंकी, जुदा जूम कर इसे, कि अच्छाँ कर दो? कर दो? सब्सक्राइब कर दो कि आप लोगों के पास मेरे खिलाफ कोई सबूत नहीं है, अदालत आप लोगों के इस बात पर हासे की, कि आप लोगों ने एक पौधे को पर टेस्ट किया और उसके दम पर मुझे कातिल ठहरा दिया जड़ी, जड़ा, सब्सक्राइब कोई ठंड़ ना पर लुट कर दो कोई लशी वगारा देखो, बेचारी तो गर्मी हो रही है, अदा नहीं, मुझे कोई गर्मी नहीं लग रही है, सर मुझे घर जाने लेजे, गर नहीं जाओ के यही पर सडोगे तो, बताव, क्यों हमारा स तुमितरा को आपने मुझसे पचास बार ये सवाल पूछा है और मैंने हर बार यही जवाब दिया कि मैंने सुछ तरा जी का को नहीं किया है यही सच है ऐसे नहीं मानोगे तुम जब तक तुम नहीं बताता तुम यहीं पर बैटे रहोगे फ्रेडी उनका अच्छी तरह से खायल रखना है सर आप संजे को फ्रेडी सर के साथ अकेला छोड़ देंगे क्यों क्या प्रॉबलिम है सर वो हेमंत वाला केस याद है ना आपको हेमंद को भी अपने फ्रेडी सर के साथ अकेला छोड़ा था और फिर फ्रेडी सर को कितना गुस्सा आ गया था फ्रेडी ने गुस्से में उसे मार था नहीं मगर फ्रेडी ने अभी योगा होगा शुरू किया है उसने अपना गुस्सा कावून दाया है इस फाइन, इख लेगा अफ्रेडेड, इनका खायर अच्छे दर असे रखना हो के, हाँ सर, मैं सब समाल लूगा, गन काल तुमार, यह रही, क्या कर अपनी गन बाजय में रखो, तुमारी गन में से गोली कभी भी चलती है, ठीका सर, हाँ, क्या कर अफ्रेडी तुमारी तु प्लीस मुझे, इस अफिसर के पास मत्यों सर, यह मुझे मार लेकर तुमारी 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 तुमा मैंने सुचा कि क्यों ना वो फोन नम्बर ट्रेस करके और वो आती दात में चुडाने कहां है वो काजाना मैं यह खाजाना अब मुझे अमीर बनने से कोई नहीं रोग सकता अगर मुझे पता होता कि यह सबसमान तुमने इस टेबर में छुपाया है तो मैं यह तुम्ही यह टेबर अपने घर पर नहीं रखने देती सुमित्रा बात को समझने की कोशिश करो बिल्कुल नहीं मैं आप भी पुलिस को फोन करते हूं अरे बाप्रे पुलिस मेरी तो यहां से निकल जाने में ही बलाई है इस से पहले कि मैं कुछ समझ भाता सुमित्रा का पड़ोसी अर्जुन वो कोईता लेकर मेरे पीछे दौड़ तो आप सब जानते ही है सब मतलब तसकरी में सुमित्रा का हाथ नहीं था कोई और ही है जिसे जाने अंजाने में सुमित्रा नहीं मदद की थी वो औरत वो औरत जिसके साथ सुमित्रा बात कर रही थी तुमने तो दिखा होगा न उसे अच्छी तरस नहीं सर, मैंने नहीं देखा मान लिया कि तुमने खुन नहीं किया वगर चोरी करने की इरादे से दो गए थे न तुम तो सजा तो होगी तुम प्रेडे लिजा इस सर, इनके साथ, इनके साथ तुम्हें चलो चलो उश् sneer करने वाले बबबन को फोन में उसी अउरत ने किया पर वो भी सुमित्रा के फोन से ताकि सारा शक्त सुमित्रा पर जाएगा बड़ी चालाख है ये अउरत मगर कब तक भागेगी कब तक भागेगी ये हम से पीस फरवरी को तसकरी करने वाले बबन को फोन आया था सुमित्रा के फोन से मगर फोन करने वाली थी कोई और ही और और सर तीन ही आड़ते ऐसी हैं जो सुमित्रा के घर कभी भी आ जा सकती थी मालती, रावी और मंजू मालती, रावी और मंजू अब सक तो हम यह सोच रहे थे कि खुनी कोई और ही है लेकिन अब तो बात पक्की हो गई कि खुनी इन तीन औरोतों में से ही कोई है इन तीन औरोतों में से मगर सर इन तीन औरोतों में से खुनी कोई है ये किसे पता चलेगा सर सर पता चलिया है कि 20 फेर्वेल के दिन इन तीनों में से सुमित्रा के घर पे कौन मौझूद था यह देखे अच्छा यह है वो यह है वो और तो भी लब वक्त आ ही गया और गपरदा पाश करने का यह हो क्या रहा है मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है किसलिए अरे रावी तुम यहां हां मुझे समित्रा के घर से फोन क्या था और कहा था कि चल्दी आजा कुछ जरूरी बात करनी है अच्छा? क्या बात तब? आपन? मैं Sumitra जी की बिजनिस मैंजर हूँ. आपको भी फोन आया था? हाँ. Sumitra जी की ऐसे फोन आया था, उन्होंने कहा कि जल्दी से आ जाओ. कमाले, हम तीनों को फोन करके यहां पी इखटा बुलाया है. मुझे तो बहुत दर लग रहा है. कहीं हमारी जान को भी खटरा तो नहीं है? वह सकते हैं. वहाँ! अच्छाओ! आपको फोन आपको दिन्हें आपको दरालूगा! अच्छाओ! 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 दर्वासा कुलो! अच्छाओ! आपको वो जरह एका च्छाओ! आपको को गप! नयुक्त अच्छाओ! कुस्पी नहीं हो तो! अच्छाओ! तुछाओ! प्रेसे पीन में कुषक्क्षफन को प्न के इखल दीलेगा! अच्छाओ! आपकोशु लागाती हो.. आपको.. पाद हो लो बांच हो पॉलोओः कोसिश कर रहे थे यह लोग आप लगो को खुछ नहीं करेंगे हैं यह अप लोगो को कुछ नहीं करेंगे यह आरे सी आइडी के ओफिसर्स थें यह लोग आप आप लिए आप बालों ने हमारे साथ इत्ना भदा-मजा क्यों कीया वजाग इसलिए किया कि हमें खुनी तक पहुचना था इसलिए आपको तो पता है कि अगर सीधी उली से खी नहीं निकलता तो उली देड़ी करनी पड़ती है क्या मतलब है आपका मतलब ये कि खुनी जानता था कि सुमित राजी के इस घर में इस सेंटर टेबल के अंदर हाथी का दाथ था और वो खुनी अपनी आत्मरक्षा करने के लिए हाथी का दाथ उठाएगा पर ये टेबल तो हुआ है मैंने खोला है ये टेबल आखिर तुम सी मुझनों के साथ तो हम रोज नुपड़ते हैं समझी बस बस हो गया रोना अब बता हो उस दिन सुमित्रा ने मुझे पदलने की नहीं बल्कि इसलिए फोन किया था क्योंकि वो जान गई थी टेबल में चिप हुए हाथी दाथ के राज के बारे में और उस हाथी के राज के साथ साथ सुमित्रा तुमारा भी राज जान गई है ना और जब वो तुमारे लिए खत्रा बन गई तो तुमने उसे अपने रास्ते से हटा दिया हां मैंने पकिया को सुपारी दी थी सुमित्रा को मारने के लिए लेकिन सुमित्रा को मारने के बार मुझे ही ब्लैक्वेल क करने लग गया और तो और हाती के दाथ से मिलने वाले मुनाफे का आदा हिस्सा भी भागने लगा तुम दोनों के इस बैस पे तुम ये भूल गए कि सुमितरा कप की बाद पहुंच चुकी थी मदद मांगने के लिए है न हाँ इसलिए हमें हाती की दातों को यही छोड़ कर पड़ा और जाके चाड़ियों में चुप गए तुम दोनों हाँ और वही मैंने पकिया को मुझे धंकाने का इनाम भी दे दिया खून करके भागा है तुमने जुर्म किया है हाती के दातों की तसकरी का हाथे के दात जो हमारे देश के संपत्ती है और तो तुमने दो लोगों का खून भी किया है दो लोगों कानून तुम्हें कभी माफ नहीं करेगा तुम्हें तो पासी ही होगी पासी को कön पासी हुआ है किfire याज दोगों है पासी है अ क्रिशों कि कम दो मौन करेद किक दो दो लागा है लोगों आप वन्स पिते हैं